नमस्कार, आज हम बात करेंगे सबसे ज़्यादा जलन पैदा करने वाले पाइल्स के बारे में। जी हाँ, ऐसा पाइल्स कि जिसमें आपको ऐसे लगेगा कि पिछवाड़े में किसी ने आग लगा दी है, ज्वालामुखी हो गया है, जंगल की आग हो गया है, या मिर्ची जैसी एकदम जलन होगी और आप जलन से परेशान रहेंगे। आपको ऐसे लगेगा कि यार वहाँ पे हमेशा गर्मी है, हमेशा कुछ ना कुछ जल रहा है। तो आज का टॉपिक है पित्तज अर्श। पित्तज अर्श मतलब पित्त के कारण जब आपको पाइल्स हो जाएगा तो उसके क्या क्या लक्षण होंगे, वो पाइल्स होता क्यों है और उसके लिए क्या-क्या आयुर्वेदिक डाइट, मेडिसिन या लाइफस्टाइल आप चेंजेस कर सकते हैं, पूरी जानकारी इस वीडियो में। स्वागत है आप सभी का mishraveda में और आज हम बात कर रहे हैं पित्त के कारण होने वाले पाइल्स के बारे में, जिसमें कि बहुत ज़्यादा जलन होती है। कितनी जलन? तो ऐसे लगेगा कि वहाँ पे किसी ने ज्वालामुखी लगा दिया हो या एकदम मिर्ची लगा दी हो, एकदम हमेशा आपको आग जैसे होते रहेगा। लास्ट वीडियो में हमने वातज अर्श के बारे में बोला था, जिसमें कि बहुत ज़्यादा पेन होता है, एकदम दर्द से व्यक्ति परेशान रहता है। इस वाले पित्त वाले पाइल्स में इंसान गर्मी से, हीट से परेशान रहेगा। और पित्त वाले जो पाइल्स होंगे वो लाल, पीला, काला कुछ इस तरह का, जब हम मतलब एग्जामिनेशन करते हैं तो हमें इस तरह का लाल कलर का ज़्यादातर वो देखने मिलता है। पित्त के कारण होने वाले पाइल्स में जलन के साथ एक और तकलीफ देखने मिलेगी कि खून निकलना। जी हाँ, खून निकलते रहेगा वहाँ पे और उसके अंदर पस, मतलब जिसको मवाद बोलते हैं, वो बहुत बार उस जगह पे देखने मिलेगा। ठीक, और जो जोंक होती है, जोंक के बारे में हमने, या लीच जिसे बोलते हैं, तो लीच का कैसे मुंह होता है, कुछ उस तरह का ढीला लटका हुआ पाइल्स, ऐसा वाला पाइल्स पित्त वालों में देखने मिलता है। और दो तीन लक्षण देखने मिलते हैं, जैसे कि लेट्रिन के यहाँ पे गुद पाक करके शब्द आया है, मतलब वहाँ पे एकदम पस हो जाएगा, जैसे मुंह में आपको छाले आ जाते हैं, वैसे वो जो आपका गुदा मार्ग है, जो लेट्रिन का एरिया है, उस जगह में आपको छाले जैसे आ जाएंगे। बार बार प्यास बहुत ज़्यादा लगेगी और बार बार फीवर आने की आपको हिस्ट्री मिलेगी। आपको ऐसे लगेगा कि यार मुझे ये हर बार बुखार क्यों आ रहा है। तो अगर आपको पित्त के कारण पाइल्स है और बुखार आ रहा है तो सबसे पहले आपको पाइल्स को ठीक करने की ज़रूरत है। तो बार बार गर्मी लगना, बार बार मुंह सूखना, बार बार बुखार आना, उस जगह पे पस हो जाना, ऐसे बहुत सारे लक्षण पित्त के कारण होने वाले अर्श या पाइल्स में देखने मिलते हैं। एक दो चीज़ें और देखने मिलेगी कि पेशेंट को चक्कर जैसे आना और कई बार बेचैन पेशेंट, मतलब ऐसे रहेगा कुछ तो मतलब तकलीफ है, शांत नहीं बैठ सकता, ये वाले लक्षण पित्तज पाइल्स में देखने मिलते हैं। पित्त वाले लोगों को जिनको पाइल्स होता है या पित्त के कारण अगर आपको पाइल्स हुआ है तो जो आपका मल होगा, जो मतलब डेली आपको स्टूल या मोशन आपको होता होगा, वो पतला, पीला, लाल इस टाइप का होगा कि मतलब पतला मोशन होगा, वहाँ पे गर्मी बहुत लगेगी और लाल, पीला, कुछ इस तरह का कलर मिलेगा। हमारे पास एक जलगांव से इसके पेशेंट आते थे कि जो बोलते थे कि उनको जो मल होता है वो भयंकर नीला, पीला और लाल इस कलर का उनको मल होता है, तो वो पित्तज अर्श से रिलेटेड पेशेंट थे। और मल में चिकनापन रहेगा और कई बार जो मल का कलर है वो पीला, हरा इस टाइप की चीज़ें देखने मिलेगी। तो सवाल उठता है कि इतना सारा जो तकलीफ होता है पित्त के कारण होने वाले पाइल्स में, वो होता क्यों है? तो इसका कारण बताते हुए आयुर्वेद में बोला गया है कि जो लोग ऐसी गलती करते हैं कि खाने में खट्टा, नमक और तीखा भर भर के खाते हैं, ऐसे लोगों को पित्त के कारण ये वाले पाइल्स ज़्यादा होते हैं। आप बोलोगे कौन ज़्यादा खट्टा खाता है? बहुत सारे लोग। अब जैसे कि ऐसी महिलाएं जिनको पानी पूरी के बिना उनका दिन ही कंप्लीट नहीं होता। अब मेरे पास एक पेशेंट है जिनका कि बॉडी का कलर, फेस वेस बहुत ब्लैक हो गया है। उनका ऐसे बोलना है कि वो शाम को पाँच बजे अपने फ्रेंड्स के साथ, मतलब पूरा उनका ऑफिस जो है डेली पानी पूरी खाने जाता ही है। अब पानी पूरी डेफिनेटली खट्टा है, या जिनको अमचूर, इमली, नींबू पानी, नींबू शरबत, कोकम शरबत बिना खट्टे के, अचार वचार के, जिनका टेस्ट ही नहीं, पेट ही नहीं भरता, या जिनको खाने के ऊपर नमक वमक डालकर खाने की आदत है, चिप्स, वेफर्स जिसमें भर भर के नमक होता है, ऐसे आइटम पसंद है, या जिनको बहुत ही तीखा पसंद है, जैसे कि महाराष्ट्र में ठेचा खाया जाता है, मिर्ची का एक कॉम्बिनेशन होता है, बहुत तीखा होता है, वो खाया जाता है, या कर्नाटका में वहाँ पे मिर्ची भजी करके चीज़ें खाई जाती है वो, या जिन लोगों को सेजवान चटनी, चाइनीज़ बहुत पसंद है, मतलब अंग अंग फड़का कि पूरा मुंह से लेके पिछवाड़े तक एकदम आग जैसा जलना चाहिए तभी उनको मज़ा आता है। तो ऐसे लोग जो कि बहुत ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं, खट्टा नमक पसंद करते हैं, उनके शरीर में पित्त बढ़ता है, वो जो एनल रीजन है वहाँ पर जाता है और पित्त वाला पाइल्स या फिर अर्श आपको कर देता है। फिर दो तीन और कारण उन्होंने बोला है, जैसे कि व्यायाम, अग्नि, आतप, मतलब ऐसे लोग जो कि बहुत ही ज़्यादा एक्सरसाइज करते हैं कि मतलब जान चली जाए पर व्यायाम करना ही करना है, तो दो दो तीन तीन घंटे, चार चार घंटे, तो ऐसे लोग जिनकी ऑलरेडी बॉडी गर्म है या गर्म एरिया में रहते हैं, जैसे राजस्थान जैसे कोई गर्म एरिया में रहते हैं, या गर्मी के मौसम में अगर बहुत ही ज़्यादा हीट, क्योंकि एक्सरसाइज से हीट पैदा होती है, वो करने की आदत है, तब पाइल्स होता है। जो लोग बहुत ज़्यादा आग के कांटेक्ट में रहते हैं, मतलब खाना बनाने वाले जो लोग हैं, जैसे कि हमारे पास एक बंगाल का पेशेंट है, तो उसका काम ही है चाइनीज़ जो एक रेस्टोरेंट है वहाँ वो काम करता है, तो डेफिनेटली लंबे समय तक उसको आग के सामने रहना है। या फिर जो लोग ब्रेड टोस्ट बेकरी में जो काम वाम करते हैं तो गर्म हीट वाला माहौल रहता है वहाँ पे, या कोई मजदूर है जो कि स्टील की फैक्ट्री वैक्ट्री, तो जहाँ भी गर्मी का बहुत ज़्यादा कांटेक्ट होता है वो, या जो लोग बहुत लंबे समय तक धूप में रहते हैं, जैसे कि सेल्समैन हैं कि ऑल द टाइम धूप में घूमना पड़ता है, ठीक, या ऐसे लोग जो कि धूप में ही काम करते हैं, ट्रैफिक हवलदार हैं, इस तरीके के लोग, उन सारे लोगों को जब जब ज़्यादा हीट का एक्सपोजर होगा, धूप में काम करने वाले जो मजदूर वजदूर हैं, उन सारे लोगों को हीट के एक्सपोजर के कारण पित्त बढ़ता है और उनको इस तरह का पाइल्स होता है। और दो मानसिक कारण आयुर्वेद में बोले गए हैं। एक, जिनको बहुत ज़्यादा क्रोध करने की आदत है, मतलब हमेशा फटने की कगार पे रहता है, इतना गुस्सा रहता है कि बस ऐसे लगता है कि भाई इस, इनको तो मतलब चींटी ने भी टच कर दिया तो ये वर्ल्ड वॉर कर देंगे, इतना ज़्यादा जिनको गुस्सा रहता है कि हर बार ऐसे टाइप के लोग। और जो बहुत ज़्यादा ईर्ष्या करते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा जिनको जलन होती है दूसरों से कि हैं उसने वो कर दिया, ये कर दिया, तो उन सारे कंडीशंस में क्या होता है, क्रोधात पित्तम, मतलब गुस्सा करने से, बहुत ज़्यादा ईर्ष्या करने से पित्त बढ़ता है और ये पित्त बढ़ बढ़ के आपको पाइल्स करने का काम करता है। अब इसमें कर क्या सकते हैं, तो हम क्लिनिक में क्या करते हैं, सबसे पहले कि प्रोक्टोस्कोपी से एग्जामिनेशन करते हैं और एग्जामिनेशन करने के बाद फिर जो भी ओरल औषधियाँ या लेप वेप है वो सब हम उनको देते हैं। कई बार जो क्षार सूत्र है उससे भी बांध के अगर उसको जड़ से निकालना है तो क्षार कर्म या क्षार सूत्र हम यूज़ करते हैं। एक बहुत ही कमाल का ट्रीटमेंट जो आयुर्वेद में खास करके हम करते हैं वो है लीच थेरेपी। जैसे कि आप अभी इस वीडियो में या फिर इस क्लिप में, फोटो में आप देख रहे होंगे कि एक पेशेंट को पाइल्स है और वहाँ पे लीच लगाई गई है, ठीक है। ये इमेज व्हाट्सअप ग्रुप में जो हमारा आयुर्वेद का ग्रुप है उसमें आया था। तो ये लीच ने देखिए उस पाइल्स वाले एरिए को, वो अशुद्ध रक्त को लेके कितना छोटा कर दिया है। तो लीच थेरेपी हम बहुत अच्छे से यूज़ करते हैं क्योंकि लीच जो होती है, जिसको संस्कृत में जलौका बोलते हैं, वो ठंडी होती है, हीट गर्मी कम करती है। तो ऐसी जगह पे अगर पाइल्स के मस्से बहुत बढ़ गए हैं, उसमें से खून निकल रहा है, पस निकल रहा है, तो इन सारी कंडीशंस में लीच थेरेपी हम आयुर्वेद में बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। अब आप खान पान में मेडिसिन में क्या यूज़ कर सकते हैं, तो डेफिनेटली तीखा, खट्टा, नमक, ये सारे आइटम्स आपको कम करने पड़ेंगे। बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज या धूप वूप में रहने की आदत है, बार बार टी कॉफ़ी गर्म कुछ लेने की आदत है, और अगर आपको पित्त के कारण ये तकलीफ हो रही है तो उन चीज़ों को कम करना पड़ेगा। मेडिसिन में अगर आपको बनी बनाई दवाइयों की आप बात कर रहे हैं तो अविपत्तिकर चूर्ण नाम का एक मेडिसिन मिलता है कि बहुत ही अच्छा पित्त पे काम करता है। लोगों को लगता है अच्छा अविपत्तिकर चूर्ण मतलब केवल एसिडिटी की बात कर रहे हो, जी नहीं, इवन पाइल्स की समस्या में भी खास करके पित्त है तो उसमें वो बहुत अच्छा काम करता है। तो खाने के पहले आधा चम्मच अविपत्तिकर चूर्ण जो दवा है वो लिया जा सकता है। एक त्रिफला जो औषधि है वो बहुत अच्छा काम करती है पाइल्स में। तो त्रिफला क्या है, हीट कम करने वाली औषधियों में से एक है, थोड़ी सी रुक्ष होती है, तो खाना खाने के पहले त्रिफला चम्मच थोड़ी सी मिश्री के साथ अगर आप ले सकते हैं तो उससे आपको मोशन भी क्लियर होगा और वहाँ पे जो इन्फ्लामेशन मतलब जो सूजन हुई है या बहुत ही लाल लाल जो कुछ तकलीफ हो गई है उसे कम करने में मदद मिलेगी।
मेडिसिन खान पान में जो भी कड़वी चीज़ें हैं वो आपको डेफिनेटली इंट्रोड्यूस करना चाहिए, जैसे कि गिलोय एक बहुत अच्छा आपको काम करेगा। गिलोय के पत्ते अगर आपके पास बहुत सारे हैं तो सब्जी बना सकते हैं। करेले की भाजी आप डेफिनेटली घी में बनाकर खाइए, आपको उस जगह का पेन या फिर जो बहुत ज़्यादा जलन, पस, आग जैसे लग रहा है कम होगा। परवल एक बहुत ही कमाल की सब्जी है, तो परवल की आप सब्जी खाने के लिए यूज़ कर सकते हैं, वो फ़ायदेमंद होगी। मूंग जो होता है, मूंग का सूप पीना, मूंग की दाल खाना, ऐसे सारे के सारे आइटम, और जौ, जवार, इनकी चपाती खाना, हफ्ते में दो बार गेहूं की सब्जी खाना, ये हफ्ते में दो बार गेहूं की रोटी खाना, ये सारी चीज़ें पाइल्स जो पित्त के कारण बढ़ा है उसमें बहुत अच्छा फ़ायदेमंद रहेगा। इसमें आप छाछ का भी या जिसको बटर मिल्क बोलते हैं, तक्र बोलते हैं, उसका भी यूज़ कर सकते हो। तक्र थोड़ा सा उष्ण बोला है आयुर्वेद में, तो खट्टा ना हो, ये एक चीज़ आपको ध्यान रखना चाहिए कि खट्टी छाछ अवॉइड करना। और अगर आप छाछ या तक्र ले रहे हो तो उसमें मिश्री डालकर वन फोर्थ या फिर आधे ग्लास तक आप इसको ले सकते हैं। एक और बनी बनाई दवा इसमें बहुत अच्छा काम करती है जो कि लीवर, स्प्लेन और पाइल्स उन सारे सिस्टम पे काम करती है, वो है रोहितकारिष्ट। तो 10 एम एल रोहितकारिष्ट खाना खाने के बाद सुबह शाम ले सकते हैं, फ़ायदेमंद होगा। टब बाथ लेना और त्रिफला का मतलब आप पानी में जैसे कि 100 ग्राम त्रिफला लिया, 2 लीटर पानी में उबाल कर 1 लीटर रख लिया और वो टब में डालकर उसमें अगर बैठते हैं तो आपको अच्छा खासा वो फ़ायदेमंद रहेगा। लोकलाइज्ड अगर आपको बहुत ही ज़्यादा जलन हो रही है तो चंदन बला लाक्षादि जैसे जो तेल है वो तेल वहाँ पे लगाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। और इंद्रयव जैसी जो औषधियाँ हैं वो भी अगर खाना खाते समय वन फोर्थ चम्मच आप लेते हैं तो पित्त के कारण जो आपको बहुत ज़्यादा जलन, पस वस ऐसी तकलीफ़ है, उन तकलीफ़ों को ये जो कुछ सॉल्यूशंस है वो कम करने में मदद करेंगे। बाकी उसको जड़ से ख़त्म करने के लिए आपके नज़दीक में जो भी आयुर्वेदिक डॉक्टर होंगे वहाँ जाकर क्या पंचकर्म करना चाहिए या क्या-क्या वहाँ के लोकलाइज्ड कर्म जैसे कि क्षार सूत्र है, जलौका है, अग्निकर्म या जो भी मतलब सुटेबल ट्रीटमेंट हो वो आपको चेक करके बता पाएंगे। तो ये तो था पित्त के कारण होने वाला जो पाइल्स या अर्श है उसमें आयुर्वेद का क्या-क्या कहना है उसके बारे में। आगे आने वाले वीडियो में हम कफ और तीनों दोष खराब होने के कारण जो पाइल्स होता है उसके बारे में बात करेंगे। ये वीडियो कैसे लगा आप कमेंट करके शेयर कर सकते हैं और कौन से टॉपिक पे आप वीडियोस देखना चाहते हैं वो भी आप अपने सजेशंस कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।